अथ श्रीदुर्गासप्तशती चतुर्थोऽध्यायः। इन्द्रादि देवताओं द्वारा देवी की स्तुति। ध्यानम ओम कालाभराभा कटाक्षैर्रिकुलभयदा मौलिबध इंदुरेखा शद्खा चक्रम कृपाना त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्ति त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढा त्रिभुवनखिला तेजसा पूरयन्ती ध्यायेद दुर्गा जयाख्या। त्रिदश प्रवृतान सेविता सिद्धि का मैं सिद्धि की इच्छा रखने वाले पुरुष जिनकी सेवा करते हैं तथा देवता जिन्हें सब ओर से घेरे रहते हैं, उन जया नाम वाली दुर्गा देवी का ध्यान करे। उनके श्रीअंगों की आभा काले मेघ के समान श्याम है। वे अपने कटाक्षों से शत्रु समूह को भय प्रदान करती हैं। उनके मस्तक पर आबद्ध चंद्रमा की रेखा शोभा पाती है। वे अपने हाथों में शंख, चक्र, कृपान और त्रिशूल धारण करती हैं। उनके तीन नेत्र हैं। वे सिंह के कंधे पर चढ़ी हुई हैं और अपने तेज से तीनों लोकों को परिपूर्ण कर रही है। ओम ऋषिरुवाच एक शक्राद्य सुरगणा निहतेति वीर्ये तस्मिन् दुरात्मनि सुरारिबले च देव्या तान् तुष्टुवुः प्रणतिनम्रशिरोधरांसा वाग्भेः प्रैर्षपुलकोद्गम चारुदेहा। दो ऋषि कहते हैं, एक अत्यंत पराक्रमी दुरात्मा महिषासुर तथा उसकी दैत्य सेना के देवी के हाथ से मारे जाने पर इंद्र आदि देवता प्रणाम के लिए गर्दन तथा कंधे झुकाकर उन भगवती दुर्गा का उत्तम वचनों द्वारा स्तवन करने लगे। उस समय उनके सुंदर अंगों में अत्यंत हर्ष के कारण रोमांच हो आया था। दो देव्या यया ततमिदम जगदात्मशक्त्या निःशेष देवगण शक्ति समूह मूर्त्या तामम्बिकामखिल देवम हर्ष पूज्या भक्त्या नतास्मा विधातु शुभानी सा नह। तीन देवता बोले, संपूर्ण देवताओं की शक्ति का समुदाय ही जिनका स्वरूप है तथा जिन देवी ने अपनी शक्ति से संपूर्ण जगत को व्याप्त कर रखा है, समस्त देवताओं और महर्षियों की पूजनीय उन जगदम्बा को हम भक्तिपूर्वक नमस्कार करते हैं। वे हम लोगों का कल्याण करें। तीन यस्याः प्रभावं तुल भगवान्नन्तो ब्रह्मा हर्षचम न हि वक्तुमलं बलं च सा चंडिका खिलजगत परिपालनाय नाशाय चाशुभ भयस्य मति करोतु। चार जिनके अनुपम प्रभाव और बल का वर्णन करने में भगवान शेषनाग, ब्रह्मा जी तथा महादेव जी भी समर्थ नहीं है, वे भगवती चंडिका संपूर्ण जगत का पालन एवं अशुभ भय का नाश करने का विचार करें। चार या श्री स्वयं सुकृतिना भवनेष्वलक्ष्मी पापात्मना कृतधिया हृदयेषु बुद्धे श्रद्धा सता कुलजन प्रभवस्य लज्जा तान त्वा नताः स्म परिपालय देवी विश्वम। पांच जो पुण्यात्माओं के घेरों में स्वयं ही लक्ष्मी रूप।
से, पापियों के यहाँ दरिद्रता रूप से, शुद्ध अंत करण वाले पुरुषों के हृदय में बुद्धि रूप से, सत्पुरुषों में श्रद्धा रूप से तथा कुलीन मनुष्य में लज्जा रूप से निवास करती हैं, उन आप भगवती दुर्गा को हम नमस्कार करते हैं। देवी, आप संपूर्ण विश्व का पालन कीजिए। पांच की वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् की चातिवीर्यं सुरक्षयकारी भूरि की चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्य सुरदेवगणायकेषु। छह देवी, आपके इस अचिंत्य रूप का, असुरों का नाश करने वाले भारी पराक्रम का तथा समस्त देवताओं और दैत्यों के समक्ष युद्ध में प्रकट किए हुए आपके अद्भुत चरित्रों का हम किस प्रकार वर्णन करें। छह धूपों की सुगंध निवेदन की, तब देवी ने प्रसन्नवदन होकर प्रणाम करते हुए सब देवताओं से कहा। उनतीस तीस देव्युवाच इकतीस व्रियता त्रिदशाह सवे यदमतभिवांछितम। बत्तीस देवी बोली इकतीस देवताओं, तुम सब लोग मुझसे जिस वस्तु की अभिलाषा रखते हो उसे मांगो। बत्तीस देवा ऊचुः तैंतीस भगवत्याकृत सर्वम न किंचिद्विशिष्यते। चौंतीस देवता बोले तैंतीस भगवती ने हमारी सब इच्छा पूर्ण कर दी, अब कुछ भी बाकी नहीं है। चौंतीस यदि निहितः शत्रुरस्माक महिषासुरः यदि चापी वरो देयस्त्व्यास्माक महेश्वतरी। पैंतीस क्योंकि हमारा ये शत्रु महिषासुर मारा गया। महेश्वरी, इतने पर भी यदि आप हमें और वर देना चाहती हैं। पैंतीस संस्मृता संस्मृता त्वं नो हिंसेथाः परमाब्दः यश्च मर्त्यः स्तवैर्भित्वा स्तोष्यत्मलान्ने। छत्तीस तस्य वित्तर्धिविभवैर्धनदारादिसम्पदां वृद्धयस्मत्प्रसन्ना त्वं भविथाः सर्वदाम्बिके। सैंतीस तो हम जब जब आपका स्मरण करें तब तब आप दर्शन देकर हम लोगों के महान संकट दूर कर दिया करें तथा प्रसन्नमुखी अंबिके, जो मनुष्य इस स्तोत्रों द्वारा आपकी स्तुति करे उसे वित्त, समृद्धि और वैभव देने के साथ ही उसकी धन और स्त्री आदि संपत्ति को भी बढ़ाने के लिए आप सदा हम पर प्रसन्न रहें। छत्तीस सैंतीस ऋषिरुवाच अड़तीस इति प्रसादिता देवैरगतोथे तथात्मनः तथेत्युक्त्वा भद्रकाली बभूवान्तर्हिता नृप। उनतालीस ऋषि कहते हैं अड़तीस राजन, देवताओं ने जब अपने तथा जगत के कल्याण के लिए भद्रकाली देवी को इस प्रकार प्रसन्न किया, तब वे तथास्तु कहकर वहीं अंतर्धान हो गईं। उनतालीस इत्येतत्कथितं भूप संभूता सा यथा पुरा देवी देवशरीरभ्यो जगतरहितैषिणी। चालीस भूपाल, इस प्रकार पूर्वकाल में तीनों लोकों का हित चाहने वाली देवी जिस प्रकार देवताओं के शरीरों से प्रकट हुई थीं, वो सब कथा मैंने कह सुनाई। चालीस पुनश्च गौरी देहात्सा समुद्भूता यथाभवत् वधाय दुष्टदैत्याना तथा शुभ निशुंभयों। इकतालीस रक्षणाय च लोकाना देवानमुपकारिणी तच्छृणुष्व मया ख्यात यथावत् कथयामि ते हरि।
ओम बयालीस। अब पुनः देवताओं का उपकार करने वाली वे देवी दुष्ट दैत्यों तथा शुंभ निशुंभ का वध करने एवं सब लोकों की रक्षा करने के लिए गौरी देवी के शरीर से जिस प्रकार प्रकट हुई थी वह सब प्रसंग मेरे मुंह से सुनो, मैं उसका तुमसे यथावत वर्णन करता हूँ। इकतालीस बयालीस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी महात्म्ये शक्रादिस्तुतिर्नाम चतुर्थोऽध्यायः। चार उवाच पाँच अर्धश्लोकोः दो श्लोकाः पैंतीस एवं बयालीस एवमादितः दो सौ उनसठ। इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में शक्रादि स्तुति नामक चौथा अध्याय पूरा हुआ। चार।